बागलपूर के एक चारी से प्रेम में धोका खाने का एक मामला सामने आया है हर पिता का सौक रहता है कि बेटी की धूमधाम से साधी करें वैसे ही एक पिता ने अपनी बेटी को साधी कर ससुराल भेजा मगर उस पिता वो क्या पता था कि उसकी बेटी एक ही महिने में इस सस्राल से घर वापस आ जाएगी अब ये भी कम था तो उसकी बेटी ने प्यार में अपने प्रेमी से मनदिर में जाकर सादी कर ली और मात्र चार दिन उसके साथ रही, पांचमे दिन उस धोके बाज प्रेमी ने लड़की को उसके घर वापस भेज दिया अपना लड़की पहली वाली सुसराल में रह पाई और ना ही प्यार ने उसको अपनाया मामला है कि हम जिससे प्यार करते थे ने, लड़का हम तुमसे प्यार करते हैं, रखेंगे, साधी करेंगे जिनकी बाज तुमना आएगी तो हम मर जाएंगे, इससे बला तो हम उसके साथ चल गए, 20 तारीको रात में वहां को लेके बाराड गया वहाँ पे रखाद 23 तारी को कमरे में साधी कर लिया वह घर आ गया बला कि हम एक गंटों में वापस लोटके आ जाएंगे वह उस दिना आया राद बराम को के लिए वहीं छोड़ दिया बराट में फिर 24 तारी को आया दसी 11 बजे के आसपस वह आया मतलब उसके घर वला सब गाड़ी वला लेके नो आद में आया उससब ने मिलकर बला कि मम्मी पपा को समझा दिये घर लेके दाएंगे वह अहां लेके गया मलकपूर में रखा फिर सौम हुआ उसके बाद लेके आया फिर पैती के बाहर घर बन रहा था वह रखा दस ग्यारा बजे के बाद फिर उनको अपनों मम्मी पपा के घर पहुचा जिया बला कि दो महिना अपने मम्मी पपा के यहां रहो उसके बाद हम घर बनाएंगे तुम को फिर लेके आयेंगे और उसके बाद अभी बोल रहा है कि नए रखेंगे दुसरा साधी करेंगे इसे उसे बोल रहा है तो हम चार तरीक को थानों में केस किये तो केस किये तो फिर नो तरीक को कहलगा लेके आया ती डाक्टर में जु पकर के उषको लाएंगे. अभी तक कुछ हुआ ना. चाहटी क्या हुआ? हम तो चाहते हैं नीरज़कुमार के साथी करके उसी के साथ राना. उतलब यही है कि बटी साथी करनाचा आठा है और क्या मुवला है? अब तो इनके साथ गई तो जाकर सादी करें रखे हो इसे साथ सादी किया बेची निराज मंदल के साद अब क्या हुआ है वह अधक्री नहीं रखना चाहता है और क्या हुए तो फairy नब नगणा मृणी नवें निराज मंदल है रख का बाँ वह वाज़ा है प्यार भी किया प्रसासन अपराध पर लगाम लगाने के लिए कई हध्कंडे अपना रही है वहीं दोस्री और अपराधी बेलगाम होते चले जा रहे हैं ताजा मामला में जमूई ग्रामिन बैंक के असिस्टेंट मनेजर के पोस्ट परकारत 45 वर्सिय बेद प्रकास रिनुका को जमूई ग्रामिन बैंक से संग्रामपूर घर वापसी के क्रम में अपराधियों ने कान के नीचे गोली मार कर घायल कर दिया मैनेजर की स्थिती नाजुक बनी हुई है घटना तक्रीबन साम साथ बजे की है जब नकाब पोस अपराधियों ने बिलहर संग्रामपूर के पास असिस्टेंट मैनेजर वेद प्रकास रिलनुका के पास आकर छिंताई करना चाहा जिसके बाद अपराधियों का विरोध करने के क्रम में अपराधियों ने मेनेजर वेद प्रकास रिलनुका को कान के नीचे गूली मार कर घायल कर दिया मेनेजर का इलाज जबहारलाल नहरूच कितसा महाविद्याले अस्पताल मायागंज में चल रहा है इस्तिती नाजुक बनी हुई है गौर्टलब है कि यह घटना ह होते ही वेद प्रकास रिलनुका ने गायल वस्था में ही अपने मोबाईल से अस्थाने किसी व्यक्ति को फोन की और उसे बुलाया जब तक मदद के लिए लोग आते तब तक उनकी स्थिती काफी नाजुक बन चुकी थी आनन फानन में परिजनों ने उसे भागलपूर के म मायागन स्पिताल में इलाज के लिए लाया मेनेजर वेद प्रकास परते एक दिन अपने बैंक जमूई से घर वापस आया करते थे और आने के क्रम में अपने ग्रहकों से तहसिलतारी भी किया करते अनुमान लगाया जा रहा है कि अपराधियों ने पैसा वा मोटर सैकिल छ किया खिंटाल में घठना को यह कहान ज्यत्ता है कि कहा अपर ईजचता खंद और संग्रामपूर मने मम जमूई से लोड़ रहे ते घर अपनी का अहां जव में पर आखने के क्रम में थे और पर रहें और जमूशाने के बेज परकास रहें खार में एप्लास अप्र अठाना चाने से पहले हो पहुछ गया हुछ गया है तो जो किसे गुड़ी लोग हुआा है लेकर तिम लोग थे यह वोग है जो जाते थे जमूर से जमूर है जमूर ही मन गया है शिंटाई भी कोशिष्ट होता है कि कोशिष्ट हो जो है कि अधिक बच्चा जब जंब लेता है तो कई बार बच्चा तुरत रही होता है रोने में देर हो जाता है ऐसे में बच्चा च्छति ग्रस्थ हो जाता है और उसके बच्चने की सम्मावना कम हो जाती है और यदि बच्चा तो भविष्ट में उसमें बिकलांगता की समस्य आती है जिसे सीपी कहते हैं जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और जिंदगी भर बच्चा बिकलांगता से जूद सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग ठिरेपी का सहरा लिया जाता है। जन से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग ठिरेपी दिया जाए तो उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने के भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार जारकंड में आपके सहर के सने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में बिलंब हो गया तो आप सने नवजासिसु बालसेवा के अंदर में जरू संपर करें। भागलपूर के कहलगाओं पर्खंड में प्रीइम परसंग में एक नाबालिक जोड़े को साधी करवाने का मामला प्रकास में आया है दरसल दोनों कई महिनों से एक दूसरे के साथ इसकतर प्यार में ढलते चले गए कि दोनों कब एक दूसरे के हो गए दोनों को पता भी नहीं चला वहीं 2-3 दीन से इन दोनों का फोटो किसी अग्याद को दरा सोसल मीडिया पर वारल कर दिया गया जिससे लड़की के परिवार वाले आग बबुला हो गए और लड़के के परिवार बालों को भी इसके सूच ना दी गई जिसके बाद कई घंटों तक दोनों परिवार बालों में जम कर बबाल हुआ लेकिन लड़की के परिवार बालों का कहना था कि जब लड़की का फोटो इसके साथ वबारल होई गया है तो इस लड़का को साधी करना ही होगा वहीं इस हंगामा के बीच कई ग्रामिन भी सामिल होगे जिसके बाद सैकलो ग्रामिन बालों के साथ कहलगाओं गंगा घाट के चार धाम में पहुंचकर हंगामा करना सुरू कर दिया लेकिन लड़का के परिवार बाले इस साधी को करने से इंकार करते रहे लेकिन हंगामा के बाद लड़की को बुलाया गया और सैकलोरों के बीच साधी करा कर विदाई करा दी गई लड़का खुसी खुसी साधी करके लड़की को अपने घर ले गया आपको बता दे दोनों लड़का लड़की नाबा लिग है लड़का का उम्र महज 16 साल है जबकि लड़की 15 साल की है हाँ अनला इस शाज सेंगराना का उन्ह अनला इसाय कंद एक हो अनला सम्सक्ते सोच्छ कर देंगे जाए Consirens mama भागलपूर के नवगचिया पुलीस ने एक बड़ा खुलासा करते हुए नवगचिया के एसपी सुसांद कुमार सरोज ने प्रीसवार ताकर अहम जानकारी दी है उन्होंने कहा कि जंडापूर थानाचित्र के एक घर से अवध देसी कटा, पिश्टल और जिंदा गोली और सदाप के साथ दो सगे भाईयों को गिरफतार किया गया है हलांकि छापे मारी करनी के दुरान एक अपराधी पीछे के दरवाजे से भागने का प्रयास किया लेकिन पुलीस ने उसे खदिर कर पकड़ दिया गिरफतार यूबक में दो भाई चिक्कू कुमार एवं मिथुन कुमार है जो अवध सराब महतियार की बिकरी करते थे घर की तलासी लेने पर चिक्कू कुमार के कमरे में टीन के एक बड़ा ट्रंक से एक अठारा इंच देसी कट्टा एवं 36 जिंदा कार्तूस बरामत किया गया तथा मिथुन कुमार के कमरे से छज्जा के ऊपर कपड़ा में बांध कर रखा हुआ एक देसी पिश्टल बरामत हुआ घर के रसोई घर में छुपा कर रखा गया पांच बोतल बिदेसी सराब बरामत हुआ वहीं पुलीस ने दोनों के उपर आर्म्स एक्ट और मध निसेद एवं उत्पाद नियम के तहद मामला दर्ज कर जेल भेज दिया है इसमें धाना परभारी जंडापुर ओपी अजीद और एल्टेर बीपुर एसाई कस्यप कीम को बनाए गया और तक्षन दोनों जाकर पर छापा मारी करने करें में चीकू जो है वह घर से भागने का कोसीज कि उसे गिरबतार किया गया और तलासी में उसके पास एक कट्टा ब्रामद होगा और जो घर का तलासी लिया गया यह हतियारत देख रहे हैं और दूसरा भाई उसका मिथुन है मिथुन के कमरा से सज्जा के उपर में एक देशी पिस्टल भी ब्रामद कपरा में बंधावा इस तरह कुल तीन दो कट्टा है पिस्टल है तीनों कंट्री मेड है उसका किबल वो नली जो है वो बढ़ा है और इच्छातिस कुल गोली ब्रामद हुआ है और कुल पांच यह सराव का तुमिन ब्रान का बोतल ब्रामद हुआ है जिससे यह हतियार गोली और सराव लिया गया था उसका भी नाम में बताया है अब रादी उससे बहुत पिरपैति के टोपरा गाउं के निवासी अजीत तिवारे के पुत्र अभिनब कुमार ने DSP बन कर अपने परखंड का नाम रौसन किया है। कि हमारे समाच के लिए गर्व की बात है। मैं एक सी चक हूँ, बच्चे आगे बढ़ते हैं तो सबसे अधिक खुसी इस सी चक को ही होती है। एक चीज़ बताएं यूट्यूब ने आपकी जिन्दगी बदल दी ये आप मानते हैं या नहीं। जरूर। जरूर। चीज़ ठीक है। यूट्यूब को क्या बोलना चाहेंगे आप। अगामी महापर्व छट को लेकर सफाई जलापूर्ती एवं रौसनी बेवस्था को लेकर मेयर डॉक्टर वसनुरालाल ने सभी प्रमुग घाटू का अंद्र रिच्छन किया। जिसमें भागलपूर भागलपूर की आजपास के सभी घाटों की साब सफाई प्रकाल बेवस्था को लेकर कई मुल्भूत सुविधाओं को पूरा किया जाएगा। आज हम लोग मुसहरी घाट और उन्वर्सिटी घाट का निरिक्छन किये। दोनों घाट पे यही पाया हमने कि थोड़ा थोड़ा काम उसमें है। उसका स्लोप बनना है, उसमें बालू बिछना है, गंदगी साब करना है। और जो भी साब सफाई है, घाट में जो बिसर्जन होता है, उसका भी निरिक्छन किये। वह अभी अच्छे से बना नहीं है, उसको अभी समय है, वह बन जाएगा। और काली पूजा का मुर्ति का जब उसमें बिसर्जन हो जाएगा, तो छट के लिए उसको भर दिया जाएगा मिर्टी से, और बड़ावर करके फिर जो आने वाले हैं छट में, उन सब को किसी तरह के परिशानी नहीं होगी, सब को सुविधा मिलेगी, और अच्छे से वो इंजुआई करेंगे, यह हमको लग रहा है कि बहुत अच्छा इस बार रहेगा. तीन चरन बनाये गए हैं, जिसमें पहले चरन में लोग पूछताच के लिए आएंगे, फिर सैचनिक जानकारी लेंगे और फिर रजिश्टेसन करेंगे. इस कारिक्रब में लोगों को जागरू करने के लिए नुकरनाटक, क्वीच, खेलकुद के लावा कई गतिवीधियो से लोग लावान भित होंगे. साथ ने बताया कि 24 नॉवंबर से 26 नॉवंबर तक तीन दिनों तक चलने वाला यायकर मिला, परतीक दिन 9 बजे सुभा से साम 7 बजे तक चलेगा. लोग इसका हर एक बिंदू पर लाविल ले जकते हैं. कर सकें कि नॉवंबर 24, 25 और 26 को भागलपूर में केंद्रिय प्रतेक्षकर बोड द्वारा एक टैक्सपेयर हब सेट अप होने वाला है. ये टैक्सपेयर हब देश के साथ शहरों में सेट अप हो रहा है. राजेस्थान में हीलवाडा, केरला में कोजी कोड, विशाखा पत्नम में अंधर प्रुदेश में विशाखा पत्नम, उडिसा में कटक, मेघाले में शिलॉंग, उत्तर प्रुदेश में जहासी और और बिहार में भागलपूर में. ये तीन दिनों के लिए टैक्सपेयर हब सेट अप होगा. इसका मुख्य उद्देश है कि यहां के लोगों के बीच में टैक्सपेयर अवेरनेस बढ़ाना, ताकि लोग अपने राइट्स और अपने रिस्पॉंसिबिलिटीज की वारे में जाग्रूप हों. इस टैक्सपेयर हब में ये स्टैंडीज कॉंपाउंड के बाहर ये सट अप होगा और इस टैक्सपेयर हब में तीन कियास्क होंगे. सबसे पहले वहां एक इन्फरमेशन कियास्क होगा. जहां की लोग जाकर के अपने जो भी सवाल हैं उसके वो अंसर्स पास सकें, जो भी उनके मन में शंकाएं हैं उसके उसको जाके वो वहां क्लियर कर सकें. इसके अलावा वहाँ पर एक एक एज्चेशनल कियास्क होगा. डिपार् Minist के पास बहुत सारा educational literature है, बहुत सारे समस्याओं पर, बहुत सारे issues पर, बहुत सारे categories of taxpayers के लिए, तो वो educational kiosk पर उनको वो सारा material मिल जाएगा, and finally वहाँ पर एक grievance kiosk होगा, जहाँ पर अगर किसी के पास कोई grievance है, तो वो जाकर के उसको वहाँ पर रिजिस्टर करा सकता है, या अगर इसने कोई पहले गिवाँ रिजिस्टर कराया है, तो वहाँ पर जाकर के उसका redressal करवा सकता है, यह सारे kiosk जो हैं, department के officers, man करेंगे, इसके अलावा, tax hub में, एक children's corner भी रहेगा, क्योंकि हम लोग का एक बहुत बड़ा मकसद है कि हमारे जो बच्चे हैं, जो कल के future tax payers हैं, कल के future employees हैं, कल के future businessmen हैं, professionals हैं, तो उनको nation building के लिए कैसे हम जागरूप करें, tax payment के लिए कैसे जागरूप करें, कि उनका यह एक राष्ट कर्तव और duty है, तो उनके लिए हम लोगों ने एक children's corner भी रखा है, tax hub में, इस children's corner में बहुत सारे games होंगे, comics होंगे, वहाँ पर magic show होगा, वहाँ पर नुकरनाटक भी होगा, वहाँ पर side by side, और quiz competitions, painting competitions भी organize किये जाएंगे, हम लोगों ने भागलपूर के schools को reach out किया है, हम लोगों को बहुत अच्छा response मिला है भागलपूर के schools के तरफ से, और हम लोग उमीद करते हैं कि schools के बच्चे अच्छे तदाद में वहाँ पर आएंगे, taxpayer hub में सब के कुछ न कुछ है, अगर professionals हैं तो वो भी जा सकते हैं, वो भी अपने queries की जानकारी ले सकते हैं, अगर general jar group citizen है जो की जानना चाहता है अपने, अपना investment planning के लिए तो वो भी वहाँ जा सकता है और वहाँ पर information ले सकता है और अगर कोई grievance है तो वो रिजिस्टर कर सकता है, अगर बच्चे हैं तो जाकरके उनको financial literacy बढ़ाने में ये मदद करेगा, तो ये तीन दिनों के लिए setup हो रहा है, 24, 25 और 26 नवेंबर को 9 बजे से 7 बजे शाम तक, इसके अलावा हम लोग और भी कुछ-कुछ कुछ कारिक्रम on the sidelines कर रहे हैं, जैसे कुछ समिनार्स हम लोग कर रहे हैं, उसके लीटेल्स हम लोग बाद में शेयर करेंगे, तो ये हम लोग का कारिक्रम है, ये भागलपूर शेहर में पहली बार हो रहा है और हमें इसको कोशिश करना है कि इसका हम भरपूर फाइदा उठाएं, ताकि हमारे टेक्सपेल लिटरसी, हमारे लोगों के बीच में जो एक भ्रांती है, कुछ लोगों के बीच में या मिसकंसेप्शन है, या कुछ शंकाएं हैं, ये वो दूर कर सके हैं और अपनी जागुता को बढ़ा सके हैं आगामी 2024 की चुनावब को लेकर सभी पार्टियों ने कमर कसली है, इसका जीता जागता नमुना भागलपूर में देखनी को मिला, जहां एक तिरफ नितीज कुमार ने जाती जनगन ना कराकर सुर्खियां बटोरी, वहीं दूसरी और नितीज कुमार के कई बिरोधी भी ख काम किया है, साथ ही हमें सिर्फ और सिर्फ लॉली पॉप दिखाने का काम किया है, मैं इससे काफी नाराज हूँ और अपने परधान मंतरी नरेंदर मोदी से मैं काफी प्रभाबित हूँ, इसलिए में भाचपा में विलीन होने जा रहा हूं, मेरे साथ कांगलिस के भी कई लोग भाजपा में आगामी साथ नौंबर को पटना में सलस्ता गिरहन करने जा रहे हैं। साथ नोंने कहा कि अगर हमें भागलपूर का पतनियुत करने का मौका मिला तो मैं भागलपूर का चहुमुखी विकास करूँगा। माननिया सम्राच चौधी के नेतुरित में अपने पार्टी का मर्च करेंगें। उसमें हजारों के संख्या में हम भागलपूर से और रिफ्रेंज जगह से बिहार के कौने-कौने से आदमी आ रहे हैं। और उसमें बहुत ऐसे आदमी हैं जो कॉंग्रेस के भी हैं जो जिराजत से आओं और जदियू से जो हमारे संपर में आपको पता है हमारा नेटवर्ट हमारे लोग बहुत जगह है और हमारे साथ वो भी अपना मर्च करना चाहते हैं। जब तक मेरे जिन दिये तब तक उसके साथ काम करेंगे बाद नेपाला देखिए आपको पता नहीं हम किसी के साथ साल रहते हम बाइस साल तक में तिसकुमार के साथ रहे हम को क्या मिला अगर हम उसको छोड़े तो उसके पीछए कारण है अश्यायम करता है तो अगर हमको प्रपर रिच संमाम देता है तास हम कहीं नहीं जाते हैं। और उसकी नीति नीयत अश्पर नहीं जाते है। अथे पिसाग सात न्या नहीं करता आप तही जाते हैं। अब विजयए पी में सम्माम मिलेगा?